हेलो एब्रीबन आपका मेरे यूट्यूब चैनल शाक्यास कॉर्णर में बहुत-बहुत स्वावत हैं तो थम्मनेल से आप लोग जान ही गए होंगे कि आज का ये वीडियो किस टॉपिक के उपर हैं तो आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे प्लांट्स के बारे में जिन्य हम बहुत ही असानी से किसी भी हैंगिंग बास形 में लगा सकते हैं और जो बहुत ही एइजी टू ग्रो होते हैं जिनकी बहुत ज्यादध केर नहीं करनी पड़ती है तो आज कुछ ऐसे ही plants के बारे में हम बात करेंगे तो वैसे तो बहुत सारे plants ऐसे होते हैं जिन्हें कि हम hanging basket में लगा सकते हैं लेकिन आज मैं कुछ आपको ऐसे plants के नाम बताऊंगी जो कि मेरे पास भी available है तो इनमें सबसे पहला नाम है money plant का तो यह बहुत ही common plant होता है जो कि सभी के पास होता है अमोमन और इसको जमीन में या गमले में अच्छी तरह से लगाया जा सकता है और अगला plant है singonium का और यह singonium plant भी बहुत आसानी से hanging planter में लगाया जा सकता है इसमें ज़्यादा care की जरूरत नहीं होती है नीचे fall करता हुआ यह plant की बहुत अच्छा लगता है और अगला plant है sweet potato wine और इसकी जो purple, dark purple color की leaves है जब नीचे लटकती है बोट से तो बहुत ही प्यारी दिखाई देती है बहुत ही सुन्दर plant होता है यह बहुत ही easy to grow होता है ज्यादा care की जरूरत नहीं होती है और यह दो color में आता है एक तो dark purple और एक green में भी आता है और अगला plant है fern तो fern भी hanging basket में बहुत सुन्दर लगती है और कई तरह की fern आती है लेकिन मेरे पास तीन तरह की fern available है तो यह fern plant भी hanging basket में बहुत सुन्दर लगता है और अगला plant है jade plant तो jade plant भी बहुत अच्छा लगता है hanging baskets में इसकी छोटी छोटी सी leaves जब नीचे लटकती हुए दिखती है तो बहुत ही प्यारी लगती है और पूरे plant में यह फैला हुआ होता है तो बहुत सुन्दर दिखता है बहुत ही आसानी से लग जाता है इसको भी बहुत ज़्यादा care की ज़रूरत नहीं होती है और इन सारी plants की खासियत यह है कि यह सभी cutting से ही grow हो जाते है अगर इनका छोटा सा एक टुकड़ा भी हमारे पास हो तो उसे लगा दे तो उससे भी बहुत अच्छे फैलते है और अगला plant है baby tears का तो baby tears भी बहुत सुन्दर plant होता है इसके बहुत ज़्यादा छोटी छोटी सी leaves होती है बहुत प्यारी लगती है और hanging basket में यह पूरे जब भर जाता है नीचे तक लटकती है तो बहुत ही सुन्दर लगती है और अगला मेरा plant है turtle wine और turtle wine की यह देखी कितनी नीचे तक लटक रही है इसकी सारी टहनिया और एक दूसरा यह turtle wine है यह भी बहुत सुन्दर लगता है और यह सब ही cuttings से grow हो जाते हैं इनमें ज्यादे केर की जरूरत भी नहीं होती है और यह मैंने cuttings लगा दी थी दूसरे एक pot में और अगला plant है मेरा यह wandering Jew तो wandering Jew जो है यह भी cutting से लग जाता है और hanging basket में बहुत सुन्दर दिखता है और dark purple कलर का इसका जो leaves होती है उनका पीछे का shade dark purple होता है और उपर का जो है white और green सी shade की leaves होती है बहुत प्यारी लगती है और अगला last plant है मेरा spider plant तो यह सारे plant ही जो है यह मेरे अपने घर के ही plants है जो मेरे पास available थे मैंने वही plants आपको दिखाए है तो आशा है आपको यह वीडियो अच्छा लेगेगा और यह plant साम भी लगा कर अपने घर में हर्याली रखेंगे तैंक यू